तो लीजिए सुनिए शरतचंद्र द्वारा रचित HINDI KAHANI पथ निर्देश।
जब मध्यम वर्गीय परिवार के स्वामी का तपेदिक रोग होने से स्वर्गवास हो जाता है, तब वह अपने साथ अपने कुटुंब को भी अधमरा कर जाता है। सुलोचना के पति पतित पावन भी यही कर गए थे। उन्होंने रोग को एक साल तक झेलने के बाद एक दुर्दिन में अर्धरात्रि को प्राण त्याग दिए। अगले दिन सुलोचना अपने पति का आखिरी प्रायश्चित करके उनके पास आकर बैठ गई थी और फिर नहीं उठी। निःशब्द भाव से पति ने प्राण त्याग दिए और सुलोचना भी उसी प्रकार निःशब्द बैठी रही। मोहल्ले भर की अन्य स्त्रियों की तरह रोते बिलखते एकत्रित नहीं किया। आखिर उसके पति की आयु ही क्या थी। कुछ क्षण पहले ही तो उनकी 13 वर्ष की कुंवारी पुत्री हेम नलिनी उनसे कुछ दूरी पर चटाई बिछाकर सो गई थी। उसने उसे भी नहीं उठाया। वह वहीं सोती रही और पिता की मृत्यु की बात से अनजान रही। घर में ना कोई नौकरानी और ना कोई नौकर, ना कोई रिश्तेदार, ना कोई नातेदार और ना कोई दूर का रिश्तेदार। कभी कभी इनकी मदद मोहल्ले के लोग ही कर देते थे। फिर वर्षा दोपहर के बाद आरंभ हो गई, इसलिए आज रात कोई भी मेहरबानी करके जगने के नाम से सोने नहीं आया। बाहर ना रुकने वाली बारिश हो रही थी। अंदर सुलोचना अपने मृत पति के आंखों को के सामने लेकर पत्थर की मूर्ति बनी बैठी रही। सब लोग अगले दिन खबर मिलने पर आए। शव को पुरुष लोग बाहर निकालकर दाह संस्कार के लिए शमशान ले गए। घर में स्त्रियां जल गोबर छिड़क कर विलाप करने बैठ गईं। सुलोचना के पास बची कुची संपत्ति के नाम पर एक छोटा आम और कटहल का बाग था। उसे मोहल्ले के लोगों की मदद से 100 रुपए में बेचकर पति का दाह संस्कार करके चुपचाप घर बैठ गई। बेटी ने पूछा, माँ अब क्या होगा? माँ ने उत्तर दिया, भगवान हमारे साथ हैं तो डरने की क्या बात है। श्राद्ध करने के बाद जो कुछ भी शेष रहा उससे किसी तरह एक माह बीत गया। इसके उपरांत एक दिन आकाश में छठे बादलों को देखकर सवेरा होने से पूर्व घर पर ताला लगाकर पुत्री का हाथ थामा और मार्ग में आकर खड़ी हो गई। पुत्री ने पूछा, माँ कहाँ जाओगी? माँ ने कहा, कलकत्ता, तेरे बड़े भाई के घर। मेरे दादा कौन है? तुमने कभी पहले उनकी बात नहीं की? थोड़ी देर चुप रहने के बाद माँ ने कहा, बेटी मुझे इतने दिन तक तेरे पिता के रोगग्रस्त होने के कारण बात याद ही नहीं आई थी। बड़ी बुद्धिमत्ता है हेम। चलते चलते एकदम रुककर बोली, किसी के घर जाने की क्या आवश्यकता है? यदि हम लोग कष्ट सहन करके रुके रहें, हमारा पेट तो किसी तरह भर ही जाएगा। माँ माँ माँ, मैं अपना घर छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी।
क्रोधावेश में सुलोचना ने कहा, हेम खड़ी न रहे, प्रातःकाल हो जाएगा। वह चलते चलते बोली, उन्होंने तुझे पढ़ाया लिखा है, उसे व्यर्थ ना गंवा। हेमा, तू मुझे क्या बताएगी? मैं जानती हूँ कि घर रहने पर माँ पुत्री को हमारा वहाँ रहना अच्छा नहीं लगेगा, परंतु पेट भर खाना तो अवश्य मिल जाएगा। परंतु परंतु तेरे विवाह का इंतजाम तो नहीं हो पाएगा ना पुत्री? मैं विवाह ही नहीं करूंगी, हेम ने कहा। तब तो इज्जत ही चली जाएगी रे। हेम, माँ जाएगी तो जाए, हम दोनों माँ पुत्री मेहनत मजदूरी करके खाएंगी। हम लोगों की इज्जत रहने या गंवाने से क्या अंतर पड़ेगा? धरती पर कई ऐसे लोग हैं जिनकी बेटियों का विवाह ना होने पर उनकी इज्जत नहीं चली जाती। हम भी उन्हीं में की तरह जिएंगे। सुलोचना की को इतने कष्ट में भी पुत्री की बात सुनकर हंसी आ गई। बोली, गांव तो तब भी छोड़ना ही पड़ेगा, कोई इज्जत चले जाने पर आंगन में झाड़ू लगाने के लिए नहीं बुलाएगा। हेम ने इसके बाद और कुछ नहीं कहा। उसके पीछे अनेक दुखद यादें थीं। वह मन ही मन उनका नाश करती हुई चुपचाप मार्ग चलने लगी। जो मार्ग गंगा के समीप होकर गांव के अंदर चक्कर लगाते हुए श्रीरामपुर स्टेशन तक पहुंचा था, उसी मार्ग पर करीब एक कोस चलकर रास्ते के पास ही सिद्धेश्वरी के मंदिर के सामने आकर खड़ी हो गई। गले में आंचल डालकर प्रणाम किया और बोली, माँ सुबह हो गई है, मुझे मार्ग पर चलने में लाज आ रही है। सुलोचना को स्वयं लाज आ रही थी। नीचे एक बूढ़ी महिला सुबह स्नान करने के लिए आ रही थी। उन्होंने उससे पूछा, माँ श्रीरामपुर स्टेशन का मार्ग यही है ना? कुछ देर तक बूढ़ी महिला ने उनकी मुंह की ओर देखा और पूछा, बेटी तुम लोग कहाँ से आ रही हो? सुलोचना ने बात का कोई जवाब न देते हुए कहा, माँ क्या कोई और मार्ग नहीं है स्टेशन का? एक छोटी सी गली देव स्थान के सामने की तरफ से सीधे लाइन पर पहुंच गई थी। बूढ़ी महिला ने उसी मार्ग को दिखाते हुए कहा, ब्राह्मणों के घरों की समीप से यह गली होकर सीधे रेलवे स्टेशन की सड़क को मिल गई है, इसी रास्ते से तुम जाओ। श्रीरामपुर स्टेशन सड़क पर सीधे जाने पर बाईं ओर मिलेगा। जाओ बेटी, डरो मत, कुछ नहीं, कोई कुछ नहीं कहेगा। सुलोचना मन में कोई भी शंका ना लिए पुत्री का हाथ पकड़कर गली के अंदर चली गई। गुनेंद्र का भव्य और बड़ा मकान अमस स्ट्रीट पर लगभग खाली ही पड़ा था। वह तीसरी मंजिल के एक कमरे में सोता और दूसरे कमरे में पढ़ाई लिखाई करता था। दूसरी मंजिल के कमरे बिल्कुल खाली थे। नीचे की मंजिल में दो नौकर, एक दरबान और एक रसोइया एक एक कमरे में रहते थे। इसके अतिरिक्त अन्य कमरों में ताले लगे थे। गुनेंद्र के पिता लोहे का व्यापार करते थे। वे अपनी मृत्यु के समय इतना पैसा छोड़ गए थे कि एक संतान न होकर 10 संतान होती तो भी किसी को कमाने की जरूरत नहीं पड़ती। गुनेंद्र लोहे के व्यापार को बेचने पर मिली धन राशि को बैंक में रखने के बाद निश्चिंत होकर अदालत में वकालत करने निकला था।
वह दिन में 10 बजे कोई पुस्तक पढ़ने में मग्न था। नौकर ने कहा, बाबूजी आपके स्नान करने का वक्त हो गया है, जा रहा हूँ। कहकर गुनेंद्र ने पढ़ना जारी रखा। कुछ देर बाद नौकर ने फिर कहा, आपसे 2 महिलाएं मिलना चाहती हैं। मुझसे? गुनेंद्र ने हैरान होकर पुस्तक से मुंह उठाया। हाँ बाबूजी, आपसे। आपकी? सुलोचना उसकी बात पूरी होने से पहले ही कमरे में प्रविष्ट हो गई। गुनेंद्र पुस्तक बंद करके खड़ा हो गया। उस नौकर को देखकर सुलोचना ने कहा, जा जा तू अपना काम कर। वह नौकर के जाने के बाद बोली, गुने बेटा कहाँ हैं तुम्हारे पिताजी? गुनेंद्र स्तब्ध होकर एक टक उनकी ओर देखता रहा, कुछ नहीं बोल सका। सुलोचना थोड़ी मुस्कुराकर बोली, बेटा मेरे चेहरे को देखकर नहीं पहचान सकोगे। हम लोग लगभग 12 वर्ष पहले तुम लोगों के पास वाले घर में रहते थे। जिस वर्ष तुम्हारा यज्ञोपवीत हुआ था उसी वर्ष हम लोग भी घर चले गए थे। क्या तुम्हारे पिताजी दुकान पर गए हैं? गुनेंद्र ने कहा, नहीं, 3 वर्ष पहले ही उनका स्वर्गवास हो गया। स्वर्गवास हो गया? और तुम्हारी बुआ जी? वे भी नहीं है, पिताजी से पहले उनका ही देहावसान हो चुका था। सुलोचना ने लंबी सांस खींचते हुए कहा, देख रही हूँ कि केवल मैं ही बची हूँ। तुम 7 वर्ष के थे जब तुम्हारी माता की मृत्यु हुई थी। तुम मेरे पास यज्ञोपवीत ना होने तक ही रहे थे। हाँ रे गुनी, तुम सही मतलब की सखी माँ का स्मरण है? गुनेंद्र ने उसी धरती पर माथा टेककर सुलोचना के चरण छुए और माथे की धूली लगाई। फिर खड़े होकर कहा, तुम ही हो वह माँ। गुनेंद्र को सुलोचना के हाथ बढ़ाकर गले से लगाया और कहा, हाँ बेटा मैं वही हूँ। माँ बैठो ना। गुनेंद्र ने कुर्सी को आगे करके कहा। सुलोचना हंसते हुए बोली, मैं तेरे आश्रय में आ गई हूँ तो बैठना ही है। तूने अभी तक विवाह नहीं किया? उसके लिए तो समय ही नहीं मिला अभी तक। सुलोचना, अब समय मिल जाएगा। क्या कोई महिला नहीं है घर में? नहीं। रसोई कौन बनाता है? एक ब्राह्मण। ओ, सुलोचना बोली, अब ब्राह्मण की आवश्यकता नहीं होगी, आज से मैं ही रसोई बनाऊंगी। वह बात बाद में होगी, सबसे पहले मुझे कुछ बातें कहनी है, उन्हें कह लूं। जब मेरे पति की नौकरी चली गई तो हम लोग अपने गांव वाले घर में चले गए। हमारे पास उस समय कुछ रुपए और जमीन जायदाद थी, उसी से हमारा गुजर बसर हो रहा था। इसके पश्चात उन्हें पिछले वर्ष तपेदिक हो गया। उनकी बीमारी और वायु परिवर्तन के खर्च ने सब कुछ खत्म कर दिया। 1 माह पहले ही उनकी मृत्यु हो गई है। अब तुझसे यही विनती है कि मुझ अनाथ को 2 वक्त का भोजन देना। सुलोचना की आंखें भर आई। गुनेंद्र भी रोने लगा। उसने दुखी भाव से कहा, क्या माँ को पुत्र भोजन नहीं देते? क्या माँ तुम यही सोचकर यहाँ आई हो? सुलोचना आंचल से आंसू पोंछते हुए बोली, नहीं पुत्र, मन में ऐसा सोचकर नहीं आई। मैं शायद ऐसा होने पर इतने कष्ट में भी नहीं आती। मैं तुझे छोटा सा देखकर गई थी। आज मुझे 12 वर्ष बाद कष्ट में पड़कर जैसे ही तेरा स्मरण आया, निसंकोच चली आई हूँ। इसके अतिरिक्त एक अन्य बात है। मेरी पुत्री हेम नलिनी जो तेरी बहन है, मुझसे भी ज़्यादा अनाथ है। उसके विवाह की आयु हो गई, परंतु इसका विवाह नहीं कर सकी हूँ। तुझे ही उसका उपाय करना है।
माँ, उसे अपने साथ क्यों नहीं लाई? गुनेंद्र ने कहा। सुलोचना, लाई हूँ, परंतु वह बड़ी अभिमानी लड़की है, वह कहीं हमारी बातें ना सुन ले, तभी मैं उसे नीचे बैठाकर ऊपर आई हूँ। गुनेंद्र ने क्रोधित स्वर में नौकर पर चिल्लाते हुए कहा, ओ नंदा, हेम नीचे बैठी है, उसे बुलाकर ला। सुलोचना, तेरा उसके विवाह में जो खर्च होगा मैं वह कर्जा कभी। गुनेंद्र ने बीच में ही सुलोचना को रोकते हुए कहा, माँ तब मैं बाहर जा रहा हूँ, तुम्हारे मन में जो भी आए कहती रहो। तुमने मेरी माँ के मरने के बाद जो कुछ भी किया था, यदि मैं उसका कर्ज के बारे में कहूँ तो मुझे तुम्हें लज्जा के कारण कमरे से बाहर जाना पड़ेगा, कह देता हूँ। इसलिए यही सही होगा कि तुम भी चुप रहो और मैं भी। सुलोचना ने हंसते हुए कहा, यही सही होगा, परंतु अब मेरी पुत्री आ रही है, उसके सामने कुछ नहीं बोलूंगी। अभी एक बात और कहना चाहूंगी गुणी, तो यह नहीं समझना कि यह मैं एक माँ की नज़र से देखकर कह रही हूँ। तू स्वयं हेम के यहाँ आने पर देख पाएगा कि तेरी बहन गुण रूप में किसी आदमी के लिए अयोग्य नहीं साबित होगी। उसे उसके पिता ने बहुत पढ़ाया लिखाया, उनका जीवन के अंतिम कई सालों में यही एकमात्र काम शेष रहा। मेरा मानना है कि वह लड़की जिस घर जाएगी वह घर खुशियों से झूम उठेगा। अहम, यहाँ पुत्री, तेरे गुनी दादा ने नमस्कार कर। कमरे के भीतर आकर हेम ने गुनी को भीमुष्ट होकर प्रणाम किया, फिर सिर नीचा करके खड़ी रही। गुनेंद्र उसके सुंदर मुख को देखकर आश्चर्यचकित होकर खड़ा रहा। उसके विमूढ़ भाव को देखकर सुलोचना बोली, गुनी, यदि देशाचार का निषेध ना होता तो मैं तुझसे ही हेम का विवाह करती।
हेम का मेरी मृत्यु के पश्चात 10 दिनों का अशौच होगा, 3 दिन का अशौच तुझे भी मानना होगा, तभी धर्मतः वह तेरी बहन है। गुनेंद्र ने स्वयं को संभालते हुए हेम की तरफ देखकर कहा, हम दोनों की माता एक ही है, सुना तुमने? मैं माँ के घर जैसा हूँ और तुम भी वैसे ही हो। चलो तुम लोगों के भोजन की व्यवस्था कर दूँ। अचानक सुलोचना ने कहा, गुनी तेरे गले में जनेऊ नहीं दिख रहा। गुनेंद्र ने अपने गले की ओर मुस्कुराकर कहा, हम लोग भ्रम हैं। भ्रम? छी बेटा, तुमने यह कार्य ठीक नहीं किया। खैर अब प्रायश्चित करके दोबारा जनेऊ पहन लो। गुनेंद्र, यह कृत्य मेरा किया नहीं है, स्वयं पिताजी कर गए थे, परंतु माँ प्रायश्चित करने की जरूरत नहीं है, मुझे ब्रह्ममत में कोई बुराई नहीं दिखती। सुलोचना मन ही मन मानो गहरी चोट में बैठ गई। कुछ देर पश्चात गहरे श्वास खींचकर बोली, लोगों को पता ही नहीं कि हूँ यह सब दुर्बुद्धि होती है। माँ, दुर्बुद्धि की बात तो बाद में होगी, अब तुम रसोई घर की तरफ चलो। जिस प्रकार राहगीर पेड़ के नीचे पका खाकर हांडी को फेंक कर चल देता है और मुड़कर नहीं देखता कि हांडी टूटी या बची, संसार में 90% आदमी इसी तरह माता सरस्वती से अपने स्वार्थ की सिद्धि करके माता लक्ष्मी के मार्ग पर उन्हें निर्दयता से फेंक देते हैं और पीछे मुड़कर भी नहीं देखते और एक बार भी नहीं देखते कि वे टूट गई या बच गई। परंतु गुनेंद्र ने ऐसा कुछ नहीं किया था। वह वकील बनकर भी हमेशा की भांति श्रद्धापूर्वक माता सरस्वती की सेवा करता, किताबों से उसके पढ़ने का कक्ष भरा हुआ था। हेम नलिनी के लिए यह कक्ष एक बड़ा आश्रय स्थल बन गया। गुनेंद्र की तरकीब से काम करने की आदत नहीं थी, इसलिए एक बार जो किताब अलमारी से बाहर आ जाती वह जल्दी दोबारा नहीं जाती थी। कुर्सी, मेज और गलीचे में पड़ी रहकर एक लंबी अवधि के बाद यदि किसी तरह नंदा की मदद से फिर अलमारी के अंदर पहुंच भी जाती तो आवश्यकता पड़ने पर और बाहर नहीं हो पाती। इस प्रकार दूसरी किताबों से मिल जाती। उसकी किताबों की एक सूची भी थी, परंतु उसके उपयोग का कोई अन्य उपाय नहीं था। 2-4 दिनों के भीतर ही हेम ने इस असंगठित श्रृंखला को ठीक ठाक कर दिया। एक अलमारी को एक दिन रिक्त करके उसमें सारी पुस्तकों को इकट्ठा लगा दिया। तभी कमरे के भीतर गुनेंद्र आए। हेम उसको देखकर बोली, गुनी दादा, इस अलमारी में किन किताबों को और उन किताबों को इस अलमारी में रखने में बहुत आसानी होगी। क्यों आसानी क्यों होगी? वहाँ आसानी नहीं होगी? इन किताबों को देख नहीं रहे, इसमें रखने कितना? हाँ देख रहा हूँ, बहुत आसानी होगी, गुनेंद्र ने गंभीरता से कहा। एक कुर्सी पर बैठकर हेम ने कहा, जाओ, तुम्हारा भला नहीं करना चाहिए, कुछ नहीं करूंगी। गुनेंद्र मुस्कुराते हुए एक पुस्तक उठाकर चला गया। दिन रात इसी कक्ष में हेम नलिनी ने अपना डेरा डाल रखा था, इसलिए आजकल गुनेंद्र अपने शयन कक्ष में ही पढ़ता लिखता था। हेम ने एक दिन रविवार की दोपहर को बाहर से आवाज देकर कहा, गुनीदा भीतर आ सकती हूँ? कमरे के भीतर प्रविष्ट होते ही गुनी बोला, आओ। हेम ने कहा, तुम सदैव शयन कक्ष में ही क्यों पढ़ाई लिखाई करते हो? क्यों, बुराई क्या है? क्या उस कक्ष में पढ़ने से विद्या घट जाती है? क्या तुम्हारी पढ़ाई वाले कक्ष में पढ़ने से अब तक विद्या घटी थी? गुनेंद्र, घटी तो नहीं थी, परंतु कच्ची जरूर थी। अब इस कक्ष में वह पक रही है। हेम पहले तो हंस दी, परंतु उसकी बात को ठीक से ना समझ सकी और गंभीरता से बोली, सब तुम्हारे लिए मजाक है, क्या तुम कोई सीधी बात नहीं बोल सकते? गुनेंद्र बिना कोई जवाब दिए हंसने लगा। हेम, परंतु मैं सब जानती हूँ, मैं उस कक्ष में सोती हूँ, इसलिए तुम वहाँ नहीं जाते। मुझसे तुम्हें लज्जा लगती है, परंतु मुझे तुमसे बिल्कुल लज्जा नहीं आती। गुनी, क्यों नहीं लगती? लगनी चाहिए। हेम ने माथे से अपनी एक लट को पीठ की ओर हटाते हुए कहा, तुमसे लज्जा क्यों लगेगी? क्या तुम पराए हो गुनी? यह नहीं हो सकता कि तुम उस कक्ष में पढ़ो। कहकर वह गुनी के सामने पड़ी किताबों को उठाकर बाहर चली गई। गुनी हेम के लिए सदैव पहनने के लिए कंगन, हार और चूड़ियां खरीद लाया था। सुलोचना ने इन्हें देखकर कहा, बेटा इन सब चीज़ों की क्या जरूरत है? गुनी, माँ इन आभूषणों से क्या होगा, इसे तो और भी अधिक चाहिए। लड़की का खाली हाथ हम नहीं देख सकते और इसको खाली हाथ विदा भी तो नहीं किया जा सकता। सुलोचना निःशब्द रह गई, किंतु वह मनी मन चिंतित हो उठी। ये दोनों इतने कम समय में इतने हिल मिल गए, कब तक इसी बात को ना जाने सोचती रही थी। उन्होंने एक दिन गुनी से कहा, बेटा यह आने वाला अघन ना चला जाए, उसका विवाह जैसे भी हो करना होगा। लड़की की उम्र अधिक हो गई है।
गुणी बोला, माँ तुम इस बात की चिंता मत करो, परंतु उसे जल में हाथ पांव डालकर तो बांध कर डाला नहीं जा सकता, एक योग्य वर तो खोजना ही पड़ेगा। सुलोचना ने गहरे श्वास लेते हुए कहा, गुनी योग्य या अयोग्य यह उसके भाग्य की बात है, हम लोग अपना फर्ज निभाएंगे, इसके बाद ईश्वर की मर्जी। यह तो ठीक है माँ। इतना कहकर गुनी चला गया। उसके मुख पर से होकर काली छाया गुजर गई। सुलोचना ने इस पर ध्यान देकर एक और गहरी श्वास खींची और फिर अपने कार्य में लग गई। मन में बोली, नहीं नहीं, यह सही नहीं हो रहा है। हेम को जितना शीघ्र हो सके पात्रस्थ करना ही होगा। हेम अचानक काफी दिनों बाद गुनी के कक्ष में जाकर बोली, अरे अभी तक लेटे हुए हो, वस्त्र नहीं बदलने, शीघ्र उठो। बिस्तर पर लेटे हुए चुपचाप गुनी उसकी ओर देखता रहा। अलमारी खोलकर हेम ने थोड़े से रुपए निकाले और आंचल में बांध लिए। चाबी से अलमारी को बंद करके समीप आकर बोली, गुनीदा तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ और देर न करो, उठो, दुकान बंद हो जाएगी। हेम को तैयार देखकर गुनी को कुछ अनुमान लग गया था, फिर भी उसने पूछा, कहाँ जाना है? हेम, हैरानी की बात है, मैंने एक घंटे पहले ही तो गाड़ी तैयार करने को बोला था, अब पूछ रहे हो कहाँ जाना है? गुनी, हो सकता है कि कोचवान को मालूम हो कि कहाँ जाना है, मैं तो कोचवान नहीं हूँ, मैं कैसे जान सकूँगा? हेम ने हंसते हुए कहा, गुनीदा तुम कोचवान क्यों होंगे, चलो दुकान बंद हो जाएगी। किसकी दुकान? अरे भाई पुस्तकों की दुकान। मानदा ने तुम्हें नहीं बताया? उसे मैंने तुम्हें सूचना देने को कहा था। बहुत अच्छी और नई बंगला किताबें निकली हैं, मैंने उसकी एक सूची तैयार की है। गुनी ने उसके हाथ में एक कागज़ का टुकड़ा देखकर कहा, देखो तुम्हारी सूची। नहीं दिखाऊंगी, तब तुम खरीदने नहीं दोगे, परंतु तुम्हें मैं छिपाकर खरीदने पर भी पढ़ने नहीं दूंगा। थोड़ी देर चुप रहने के बाद हेम ने कहा, अच्छा चलो गाड़ी में दिखा दूंगी। वे गाड़ी में पुस्तकें लेकर शाम के समय लौटे। सुलोचना ने देखकर कहा, अरे बाबा इतनी पुस्तकों का क्या होगा? गुनी बोला, माँ पता नहीं, ये सब हेम की पुस्तकें, इन व्यर्थ की पुस्तकों को खरीद कर रुपए नष्ट कर आई। सुलोचना ने दोबारा कहा, तू रुपए देने क्यों गया? मैं क्यों दूंगा, उसके हाथ में अलमारी की चाबी है, उसी से ने रुपए निकाले और गाड़ी तैयार करने को कहा। इसके बाद उन्हें स्वयं जाकर खरीद लाई, मैं तो केवल उसके साथ था। तीसरी मंजिल के कक्ष में हेम, मानदा और नंदा पुस्तकें ले गई। तो सुलोचना ने कहा, गुनी बेटा उसे इतनी खुली छूट ना दो, ना जाने कैसे परिवार में जाएगी, तब कष्ट पाकर सहन ना कर पाएगी, असमय मृत्यु को प्राप्त होगी। गुनी ने ऊपर पढ़ने के कक्ष में जाकर देखा, हेम नई किताबों को गैस की रोशनी के नीचे पीछे गोंद से नंबर वाले लेबल चिपका रही है। वह बोला, माँ ने कहा है तुम्हें ज़्यादा छूट नहीं दी जाएगी और ना जाने कैसा परिवार मिले, निर्धन हो या अमीर, तब कष्ट पाकर सहन न कर पाओगी और मृत्यु को प्राप्त होगी।
हेम ने सिर उठाकर क्रोधावेश में कहा, क्यों जीवित नहीं रहूंगी? यदि तुम लोगों ने मेरा विवाह किसी निर्धन परिवार में किया तो मैं अगले दिन ही कहाँ से भागकर चली आऊंगी। गुनी ने हंसते हुए कहा, तो यही सही है। हेम ने कोई उत्तर नहीं दिया, अपना कार्य करती रही। कुछ देर और गुनेंद्र चुपचाप उसकी ओर एकटक देखता रहा। फिर उसने अपने कमरे में धीमी चाल से चला गया। दुर्गा पूजा खत्म हो गई। गाड़ी से प्रतिमा विसर्जन का मेला विजयदशमी के दिन देखा और वापस आकर गुनी माँ को प्रणाम करके ऊपर चला गया। गुनेंद्र ज्योत्सना की रोशनी में तीसरी मंजिल की खुली छत पर अकेला ही वहां चहलकदमी कर रहा था। हेम ने उसके पांव पर सिर रखकर प्रणाम किया और चरण धूली माथे पर लेकर उठ गई। गुनेंद्र बिना कुछ बोले उसके मुंह की ओर देखता रहा। यह देखकर वह पहले थोड़ा शर्मा सी गई, लेकिन उसी क्षण बोली, गुनीदा, तुमने मुझे आशीर्वाद नहीं दिया? गुनेंद्र हैरान हो गया, तुरंत बोला, दिया तो है। कहाँ दिया? मन ही मन। तुम बताओ मुझे क्या आशीर्वाद दिया? गुनेंद्र उसके प्रश्न पर स्तब्ध रह गया। आखिर गंभीर होकर बोला, आशीर्वाद को शब्दों में नहीं बताया जाता, ऐसा करने से फल नहीं प्राप्त होता। हेम बोली, अच्छा इस बात को यहीं खत्म करो। तुमने माँ को प्रणाम किया? हाँ, वह तो मैं रोजाना करता हूँ।
नहीं नहीं, उससे नहीं होगा, हेम ने बेचैन होकर कहा। आज विजयदशमी है और उन्हें विशेष रूप से प्रणाम करना पड़ता है। शीघ्र जाओ, नहीं तो उन्हें बहुत दुख होगा। गुनेंद्र नीचे चला गया। हेम गुनी के कक्ष में कार्तिक के बीचों बीच एक दिन आंधी की भांति घुसकर आई और बोली, तुम लोगों के पास कहने को कोई और विषय नहीं है क्या, या करने को और कोई कार्य नहीं है? क्यों, मैंने तुम लोगों का क्या बुरा किया है? कहकर वह विलाप करने लगी। हेम ने रोते हुए कहा, जैसे तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है ना, आखिर क्या बात है? माँ ने मुझे बताया था शांतिपुर या कहाँ सब ठीक ठाक हो गया है। यदि मैं विवाह ना करना चाहूँ तो क्या तुम लोग जबरदस्ती मेरे हाथ पांव बांधकर विवाह कर सकते हो? गुनेंद्र ने बात समझकर मुस्कुराते हुए कहा, ओह यह बात है, तुम बड़ी हो गई हो, तुम्हारा विवाह तो करना ही होगा। नहीं नहीं, क्यों नहीं? विवाह न करने पर इज्जत तो चली जाती है। क्या विवाह न करने पर लोगों की इज्जत चली जाती है? हम लोग भ्रम हैं, हम लोगों की इज्जत नहीं जाती, परंतु तुम लोगों के समाज की लड़कियों का समय पर विवाह न करने पर इज्जत चली जाती है, इसलिए तुम्हें तो विवाह करना ही होगा। हेम ने आंसू पोंछते हुए कहा, तुम ही लोग ठीक हो, तुम लोग व्यक्ति हो तभी इस प्रकार धर पकड़कर किसी का कत्ल करते हो। मैं इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, चाहे तुम लोगों कोई भी व्यवस्था क्यों न की हो। गुनेंद्र ने हेम को शांत करने के लिए आराम से कहा, उन लोगों का घर भी तो बहुत बड़ा है, देखने सुनने में भी ठीक ठाक है, अमीर बुद्धिमान विद्वान है, तुम्हें उनके यहाँ कोई कष्ट नहीं होगा।
थोड़ी देर भी चुप न होकर बालों के गुच्छे को मुंह से हटाकर कहा, मैं कहती हूँ यह नहीं हो सकता, किसी भी तरह नहीं हो सकता। यदि मैं तुम लोगों के लिए बोझ बन गई हूँ तो मुझे भोजन देने की आवश्यकता ही नहीं। मैं बिना कुछ खाए पढ़ने वाले कक्ष में पड़ी रहूंगी। मैं तुम लोगों से कुछ नहीं मांगूंगी। गुनेंद्र ने हंसने की कोशिश करते हुए कहा, वहां भी तो तुम्हें पढ़ने का कक्ष मिलेगा, और यदि ना मिला तो मैं तुम्हारे इसी कक्ष को उठाकर वहां दे आऊंगा। हेम ने गुणी की बात को अनसुना करके बिलखते हुए कहा, गुनीदा तुम्हें कुछ नहीं करना होगा इस अघेन में। केवल एक माह पश्चात गुनीदा तुम्हारे पांव पड़ती हूँ, तुम इस रिश्ते को तोड़ दो। हेम को रोता देखकर गुनेंद्र के भी आंसू निकल आए। उसने हार कर कहा, भाई यह कैसे संभव है? यह नहीं हो सकता। सब बातचीत पक्की हो गई है। खाक पक्की हो गई है? तुमने ही तो रिश्ता किया, तुम चाहने पर उसे तोड़ भी सकते हो। मैं हाथ जोड़कर कह रही हूँ गुनीदा, मेरी इस बात को मान लो। सुलोचना हैरान होकर हेम के पीछे पीछे ऊपर चल दी। कक्ष में जाकर गुस्से से बोली, हेम, हेम तू यह सब क्या कर रही है? पागल हो गई है क्या? क्या कभी रिश्ता तोड़ा जा सकता है? पक्की बातचीत को बदला जा सकता है? और रिश्ता भी तोड़ू क्यों? तेरा भाग्य अच्छा है कि तुझे ऐसा भाई मिला है और फिर इतना अच्छा रिश्ता मिला है और तू उसे तोड़ने की चेष्टा कर रही है। बंगाली परिवार की पुत्री होकर बदकिस्मतों की तरह कुंवारी रहना चाहती है। जा नीचे जा। और हेम चली गई। सुलोचना ने गुनेंद्र की तरफ देखते हुए कहा, यह रात दिन पुस्तकें पढ़ने का परिणाम है। ऐसी दुर्मति चौबीसों घंटे नावल नाटक पढ़ने से होती है। उसको इसी अघेन में जैसे भी बने विदाई तो करनी ही होगी। गुनेंद्र चुपचाप बैठा रहा। थोड़ी देर खड़ी रहकर सुलोचना नीचे चली गई। गुनेंद्र एक दो दिन के पश्चात अदालत में से वापस आकर किसी पुस्तक के लिए पढ़ने के कक्ष में घुसने जा रहा था कि अंदर से हेम ने कहा, भीतर ना आओ गुनीदा, मैं खा रही हूँ। गुनी हैरान होकर खड़ा हो गया और बोला, खा रही हो? खा रही हो तो क्या हुआ? क्या मेरे कक्ष में आने से तुम्हारा भोजन बेकार हो जाएगा? हेम बोली, पूरे मकान में कालीन जो बिछा है। गुनी, तुम्हारी नौकरानी मानदा के भीतर आने पर भोजन बेकार नहीं होता, और मैं क्या उससे भी हीन हूँ? हेम ने उदास होकर हंसते हुए कहा, अच्छा आओ, मैं भोजन कर चुकी। कहकर उसने खाने की थाली को उठाकर मेज के उस तरफ रख दिया। नहीं नहीं, तुम खाओ, मैं वस्त्र बदल कर आ रहा हूँ, कहकर गुनी शीघ्र चला गया। उसकी छाती के अंदर पीड़ा सी होने लगी। अगले दिन प्रातः 10 बजे गुनी के भोजन करके उठते ही ना जाने कहाँ से हेम ने आकर उस बिछाए आसन पर बैठकर कहा, ब्राह्मण ठाकुर मुझे इसी ही थाली में भोजन परोस जाओ। ब्राह्मण ठाकुर ने आश्चर्यचकित होकर कहा, अभी तो उसमें बाबू भोजन करके गए हैं। हाँ हाँ पता है, तुम परोसा ना। समीप के कक्ष से सुलोचना ने सुनकर उसके निकट जाकर कहा, हेम क्या बोल रही हो? यह गुनी की झूठी थाली है। जा जा वस्त्र बदल कर गंगा जल छूकर आ।
हेम ने माँ की बात को अनसुनी कर दिया और उसी थाली में से एक निवाला मुंह में डालकर बोली, ठाकुर भात लाओ। संसार में कितने लोगों को गुनीदा की झूठी थाली में खाने का अवसर प्राप्त होता है। इस थाली में खाना भाग्य से ही संभव है। सुलोचना हैरान होकर देखती रही। ब्राह्मण ठाकुर थाली में सब्जी और चावल दे गए। गुनी बरामदे के दूसरी तरफ बैठकर हाथ मुंह धो रहा था। उसने सब कुछ सुना। शाम के समय उसने हेम से कहा, आज तो हेम की जाति चली गई। हेम किसी नई किताब को पढ़ने में व्यस्त थी। उसने किताब से मुंह उठाए बिना ही कहा, तुमसे किसने कहा? कोई कुछ भी बोले, जाति तो चली गई ना। हेम ने सिर उठाकर कहा, नहीं, तुम्हारी झूठी थाली में भोजन करने से किसी की जाति नहीं जाती। जिन्होंने जाति प्रथा चलाई है उनकी भी नहीं। गुनी थोड़ी दूरी पर रखी कुर्सी पर बैठकर बोला, वह जो भी हो, परंतु काम ठीक नहीं हुआ। जिसकी जो जाति है उसे उसके अनुसार व्यवहार करना चाहिए। इसके अतिरिक्त माँ को भी कष्ट होता है। हेम कुछ देर तक चुप रहने के बाद अचानक क्रोधित होकर बोली, जैसे यह तुम्हारा घर नहीं है, यह तुम्हारा स्थान नहीं है, जैसे तुम सबके नीचे हो, सबसे छोटे हो, हो सकता है इसे तुम सहन कर लो, मैं कभी नहीं कर सकती। तुम्हारी थाली में खाने पर माँ को कष्ट होता है, ना खाने पर माँ से भी जो बड़े हैं उन्हें कष्ट पहुँचता है। अच्छा तुम यहाँ से जाओ, मैं और बकबक नहीं करना चाहती, तुम मुझे पढ़ने दो। कहकर वह खुली किताब के पेजों पर तुरंत झुक गई। गुनेंद्र थोड़ी देर चुपचाप बैठने के बाद धीरे से ही उठकर चला गया। उसके नेत्रों में आज अचानक एक काला पर्दा उठकर ना जाने कहाँ गुम हो गया। हेम का विवाह अगहन महीने के आखिर में नवद्वीप के एक संपन्न परिवार में हो गया। वह दूर से गुनीदा को प्रणाम करके पति के घर चली गई। वहां सास ससुर भाभी ननद कोई नहीं था। पति की बूढ़ी दादी थी और उनका एक अविवाहित भाई था जो कलकत्ता के किसी कॉलेज में पढ़ता था। किशोरी बाबू की आयु लगभग 36 साल की थी। वे अपने विपत्नीक होने के बाद से ही एक योग्य लड़की की तलाश में थे। तभी उन्होंने बिना देखे ही हेम को पसंद किया। उन्होंने शादी के पश्चात सुलोचना को भी अपने यहाँ चले जाने का अनुरोध किया। सुलोचना ने राजी होकर लड़की को पत्र लिखवाया कि वह नवद्वीप में रहकर पुण्य कमाना चाहती है। हेम ने उत्तर में लिखा, माँ, तुम जिस घर में हो उस घर की वायु लगने पर पूरे नवद्वीप का कल्याण हो सकता है। यदि वहां रहकर भी तुम पुण्य इकट्ठा नहीं कर पा रही हो तो बैकुंठ जाने पर भी नहीं कर पाओगी। यदि तुम गुणीदा को छोड़कर यहाँ आओगी तो मैं स्वयं जाकर उनके पास रहूंगी। वे अपनी पुत्री को जानती थी तभी जा नहीं पाई, परंतु उनका मन किसी अनजाने नवद्वीप के आसपास दिन रात घूमने लगा। इस प्रकार 6 मास और गुजर गए। फिर वह वहां और ज़्यादा न रह सकी और किसी त्यौहार का बहाना बनाकर नंदा को साथ लेकर नवद्वीप यात्रा के लिए स्टीमर पर बैठ गई। उन्होंने वहां जाकर बेटी को दुबला देखकर दुखी मन से कहा, शायद तेरे यहाँ कोई ध्यान नहीं रखता, तभी तो इतनी दुबली हो गई।
पुत्री ने कोई उत्तर नहीं दिया। जब सुलोचना ने त्योहार समाप्त होने पर वापस जाने का नाम नहीं लिया, तब एक दिन हेम ने कहा, माँ, दामाद के घर और कितने दिन रहोगी, लोग क्या बोलेंगे? सुलोचना ने नाराज होकर कहा, मुझे तो तू यहाँ से भेजने पर उतारू हो गई। यह तो फिर भी मेरी अपनी लड़की दामाद का घर है, वहाँ कौन सा मेरा अपना घर है जो वापस जाने के लिए सुनो। हेम कुछ देर तक भौचक्की बैठी रही, फिर कहा, माँ, तुम्हारी कोई गलती नहीं, यह स्त्रियों का धर्म है। हम लोग अपने पराई के अंतर को एक दिन में ही भूल जाती हैं। दिन बीतने लगे। दोबारा दुर्गा पूजा का वक्त आ गया। गुनी ने बड़े उत्साह के साथ हेम को पूजा का नेक भेजा। सुलोचना ने हेम को ओट में बुलाकर कहा, मेरा गुनी ब्राह्मण है तो क्या तुम्हारा, परंतु लोकाचार भली भांति जानता है। मोहल्ले में मिठाई फल बांटकर वस्त्र आदि सबको दिखाकर बोली, वे घर पर नहीं है। उन्होंने सबके सामने यह भी ढिंडोरा पीट दिया कि वे पूजा के बाद ही घर वापस जाएंगे। उसी दिन से हेम ने उनके जाने के बारे में कहना ही छोड़ दिया और आज भी चुप रही। सुलोचना हेम के मन के भाव को जानकर मन ही मन बोली, यदि सब ईश्वर ने चाहा तो तू भी जान जाएगी कि माँ को अपनी संतान से अलग होने में कितनी तकलीफ होती है। परंतु पूजा समाप्त होते होते सुलोचना को मलेरिया बुखार ने जकड़ लिया। माह भर बुखार झेलने के बाद एक दिन हम बोली, माँ आप देर क्यों कर रही हो? दुख में मधुसूदन का ध्यान किया जाता है। यदि जीना चाहती हो तो गुणीदा को पुकारो। कहते कहते उसकी आंखें भर आईं। इसके पश्चात आंसू टपकने लगे। वह नीचे आंखें करके स्थिर होकर बैठी रही।
माँ बोली, हेम यही कर, उसे पत्र लिख दे। सुलोचना चली आई। गुनी ने दवा दारू भोजन आदि की व्यवस्था करके नौकर नौकरानी के साथ देकर उन्हें वायु परिवर्तन के लिए पश्चिम रवाना किया। जाते समय सुलोचना बोली, गुणी बेटा तू भी हमारे साथ चल, तेरी सेहत भी तो ठीक नहीं है, दोनों संग चलेंगे। पर गुणी नहीं माना, उसे कलकत्ता में कुछ आवश्यक काम था, इसलिए वह वहीं रुक गया। सुलोचना की पश्चिम में जाकर सेहत में सुधार होने लगा। उन्होंने नवद्वीप और कलकत्ता में चिट्ठी द्वारा सूचना भेजी कि यदि उसके स्वास्थ्य में सुधार हो गया तो वह माघ के आखिर में वापस आएगी। पिछले साल 26 अगहन को हेम का विवाह हुआ था। आज फिर वही 26 अगहन का दिन है। अचानक इस बात का स्मरण करके गुणी कुछ देर के लिए किताब के पेजों से दृष्टि हटाकर खिड़की की तरफ देख रहा था। तभी पीछे दरवाजे के बाहर खड़े होकर नए दरबान ने पुकारा, हुजूर एक जरूरी तार आया है। गुनी ने पीछे घूमकर देखा। दरबान समझदारी दिखाते हुए पियोन को अपने साथ लाया। डाकिया तार का लिफाफा देकर हस्ताक्षर करके प्रणाम करके चला गया। गुणी तार पढ़कर हैरान हो गया। हेम ने सूचना भेजी है कि वे रवाना हो गई, हुगली में उतरकर ट्रेन से आएगी, इसलिए दिन के 3-4 बजे हावड़ा स्टेशन पर गाड़ी भेज दी जाए। वह क्यों आ रही है? उसके साथ कौन कौन है? किशोरी बाबू साथ हैं या वह अकेली ही आ रही है? कुछ समझ में नहीं आया। घर में कोई महिला नहीं है। मानधा भी सुलोचना के साथ पश्चिम चली गई। तभी गुनी थोड़ा परेशान हो गया। पुराना कोचवान गाड़ी लेकर गया और शाम से पहले ही हेम को लेकर लौट आया। साथ में नौकरानी, नौकर और कुछ सामान भी था। हेम को देखकर गुनी सिर उठाकर बोला, यह पागलों जैसा भेष बनाकर कैसे आ रही हो? झुककर प्रणाम करके हेम बोली, ऊपर चलो सब बताती हूँ। ऊपर बैठने के कक्ष में आकर बैठ गई और उसने पूछा, माँ तो माघ से पहले वापस नहीं आएंगी? नहीं, लिखा तो यही है, गुनी ने कहा। तब इस बीच उन्हें बुलाने की कोई आवश्यकता नहीं। पर देखो कितनी हैरानी की बात है ना गुनीदा, आज ही के दिन विदा हुई थी, फिर आज के दिन लौट आई। गुनी उसकी बात को समझ ना पाया और बोला, वापस आ गई मतलब? हेम ने सहजता से कहा, वापस ही तो आई हूँ, वहां और कैसे रहती? तुम क्या मेरे सफ़ेद वस्त्र देखकर भी कुछ नहीं समझ सके? सारे क्रियाक्रम परसों समाप्त हो गए हैं, मैं आज चली आई। गुनी की आंखें पथरा गईं। आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा। मालूम नहीं कब और कैसे एक बूंद आंसू की उसके चेहरे पर टेढ़ी मेढ़ी लाइन खींचती हुई कहाँ गायब हो गई और फिर उसकी आंखों से अश्रु की धारा बहने लगी। थोड़ी देर बाद बोला, तुमने कोई सूचना भी ना दी? किशोरी बाबू को क्या हुआ था? हेम, हैजे के लक्षण उस बुधवार की शाम से ही दिखाई दिए। वहां जितना इलाज संभव था किया गया, परंतु कुछ नहीं हुआ। अगले दिन दिन के 10 बजे उनका देहांत हो गया। गुनी ने थोड़ी देर बाद बिना किसी भाव से अपनी गीली आंखें पोंछते हुए कहा, लेकिन इससे भी तो माँ को बहुत सदमा पहुंचेगा, वे जब तक जान ना पाए तभी तक अच्छा है। हेम ने कहा, गुणीदा क्या करोगे? तुम लोगों ने ईश्वर के खिलाफ षड्यंत्र किया था। इस बात को मैंने ही केवल अपने भीतर अनुभव किया था। मेरी बात पर तुम लोगों ने ध्यान नहीं दिया। अब रो और हाय हाय करो। बड़ी भूख लगी है, क्या खाऊं बताओ? बहुत थक गई हूँ, अब पक्का नहीं पाऊंगी मैं। कुछ फल मूल खाकर ही आज का दिन बिता लेती हूँ। गुणी, तुमने चलते समय भी कुछ नहीं कहा? नहीं, स्टीमर प्रातः होते ही पकड़ना था। सुलोचना माघ के आखिर में वापस आई, परंतु बीमारी ठीक नहीं हुई थी। इसके पश्चात घर आकर उसका इस दृश्य को देखकर फिर से बीमार हो गई। इस शोक से उसकी छाती को तीर की भांति बीन दिया। इलाज और सेवा की कोई सीमा नहीं रही, परंतु कोई फायदा नहीं हुआ। एक दिन जब उनके हाथ पांव में सूजन आ गई तब गुणी बहुत चिंतित हो गया। उन्होंने उसी दिन गुणी को अकेला पाकर कहा, बेटे अब बेकार में मेरी चिकित्सा करने से कोई फायदा नहीं होगा, मुझे शांति से मरने दो। गुनी ने अपने अश्रु को रोकते हुए कहा, ऐसा क्या हो गया कि तुम इतनी निराश हो गई? सुलोचना, अच्छी ही तू ही बता दे, मेरे लिए अब जीने को कौन सी उम्मीद शेष है जो तू मेरे प्राण बचाना चाहता है?
गुणी सिर झुकाकर बैठा रहा। सुलोचना बोली, गुणी मैं इतनी अज्ञानी नहीं हूँ बेटा। मैंने जानबूझकर जो पाप किया है वह धीरे धीरे अंदर ही अंदर मुझे समाप्त किए जा रहा है। कुछ देर के लिए चुप रहकर फिर बोली, गुणी मुझे एक बात सच सच बता दे। मैं यह भली भांति जानती हूँ कि तुझे कभी हेम से स्नेह था। प्रयास करने पर क्या फिर तू उसे स्नेह नहीं कर सकता? गुनी ने सिर नीचा किए हुए कहा, माँ उसे तो मैं सदैव से ही स्नेह की नज़र से देखता रहा हूँ। पहले भी देखता था और अब भी देखता हूँ। उसके लिए तुम चिंता मुक्त रहो। मैं जब तक जीवित हूँ उसे कोई कष्ट नहीं होने दूंगा। सुलोचना, मैं यह नहीं जानती हूँ। अच्छा, यही मेरा आखिरी आशीर्वाद रहा तुम लोगों के लिए। यदि जरूरत हुई तो उसे यह बता देना। एक और बात बेटा, मैं जब यहाँ थी मुझे हेम ने अपनी चिट्ठी में लिखा था, माँ तुम जहाँ हो उस घर की हवा लगने पर पूरा नवद्वीप का कल्याण हो जाता है। यदि वहाँ रहकर भी पुण्य अर्जित नहीं कर पा रही हो तब बैकुंठ जाने पर भी नहीं कर पाओगी। आ बेटा, मेरे आखिरी वक्त में मेरे सिर पर हाथ रखकर यह आशीर्वाद दे कि मैं पाप से मुक्त हो जाऊं। गुणी, मेरा अपराध कितना बड़ा है उसे मेरे अलावा और कोई नहीं जानता। गुणी चुपचाप विलाप करने लगा। वह सुलोचना को माँ की तरह प्रेम करता था। सुलोचना ने कहा, मैं हेम को कुछ नहीं बोल सकूंगी। उसके चेहरे की ओर दृष्टि डालते ही मेरी छाती में जलन होने लगती है। लोग सौतेली माँ की कठोरता की कहानी कहते हैं, मैं उसकी सौतेली माँ से भी बड़ी शत्रु हूँ। अगले दिन स्थिति और भी गंभीर हो गई। उनके बचने की उम्मीद सबने छोड़ दी। उन्होंने सांस की तकलीफ आरंभ होते हुए हेम को बुलाया और छाती से लगाकर चुमा और विलाप करने लगी। हेम, अब मैं अपनी अंतिम यात्रा की ओर जाती हूँ बेटी। हेम माँ की छाती से लगकर जोर जोर से रोने लगी। थोड़ी देर बाद उन्होंने उसे उठाते हुए कहा, बेटी रो नहीं, सुख दुख में मैंने 15 वर्ष तक अपनी छाती से चिपका कर रखा था। आज समय आ गया है, तभी तेरे पिता के पास जा रही हूँ। यह मेरे लिए सुख का दिन है हेम। आज मैं रोती नहीं, हंस बोलकर प्रसन्न होकर ही जाती हूँ। यदि तेरे जीवन को मैंने इस तरह नष्ट कर दिया होता, ना कर दिया होता तो मैं इसी शर्म और दुख से तेरे चेहरे की ओर देख नहीं पा रही हूँ बेटी। हेम रोते बिलखते हुए बोली, माँ तुम इस प्रकार क्यों कह रही हो? मेरे खोटे नसीब में जो लिखा था वही हुआ, उसमें तुम्हारी तो कोई गलती नहीं। सुलोचना के बीच में टोकते हुए कहा, मेरी गलती है और उस गलती को मैंने अपने हाथों काट डाला था। तू कहती है तेरा भाग्य खोटा है, पर तेरे भाग्य से अच्छा भाग्य इस इलाके में एक भी लड़की का नहीं था बेटी। यदि मैं बीच में पड़कर सब बेकार ना कर देती। मैं सब कुछ जानती हूँ, तभी तो अपने इस दुख को रखने का कोई स्थान नहीं ढूंढ पा रही हूँ। बिना सोचे समझे किए गए पाप के प्रतिकार का उपाय है, परंतु सोचे समझे मैंने जो पाप किया है उसका सुधार कैसे होगा बेटी? उसकी आंखों में अश्रु की धारा बहने लगी। हेम ने आंचल से उन्हें पोंछ दिया। थोड़ी देर बाद सुलोचना फिर बोली, अपनी माँ पर क्रोध ना करना बेटी, तेरा यह कहने से कहीं बुरा ना हो जाए इसलिए नहीं कह पा रही हूँ।
नहीं तो आज मौत के वक्त हाथ जोड़कर कहती। उनका मुंह हाथ से बंद करके हेम रोते हुए बोली, मुझे बताओ क्या करने से सुखी होगी, मैं वही करूंगी। मैंने तो तुम्हारी बात मानने से कभी मना नहीं किया। सुलोचना ने तकलीफ में अपने अवश हाथ को हेम के सिर पर रखकर कहा, हेम, इसलिए तो जलकर खाक हुई जा रही हूँ। मुझे जो कुछ बताना था वह मैंने गुनी को बता दिया। आवश्यकता पड़ी तो वह तुझे बता देगा, परंतु तू अब अपनी इस साड़ी को बदला। एक वर्ष पहले जिन वस्त्रों को पहनकर इस कक्ष में इसी पलंग पर बैठी थी, जिन आभूषणों को पहनकर मुझे प्रणाम करने आई थी, मेरे गुणी के दिए वही वस्त्र उन्हीं आभूषणों को पहनकर मेरे सामने आ। मुझे थोड़ी देर के लिए ही अपने किए पाप से मुक्त हो जाने दे। हेम ने बिना कुछ बोले उनकी आज्ञा का पालन किया। इसके पश्चात लौटकर उनके पास बैठने पर उनके होठों पर जैसे हल्की हंसी का अनुभव हो गया।
उन्होंने स्वस्थ भाव से कहा, बेटी, मैं 34 वर्ष की आयु में जिस बात को नहीं जान पाई उसे एक निर्मिष में जान गई। जिस दिन पश्चिम से लौटकर तुझे मैंने पहली बार देखा, सिर पर गाज गिरने की बात लोग कहते हैं, पता नहीं क्यों इसमें क्या होता है, पर मुझे उस दिन जो तकलीफ हुई उसके आधे कष्ट की भी अनुभूति यदि सिर पर बिजली गिरने से हो तो उस तकलीफ की कामना में मैं अपने परम शत्रु के लिए भी नहीं करूंगी। ना जाने किस कठोर दिल ने विधवा के वस्त्र तैयार किए थे, उसे तो मैं आज श्राप देती हूँ कि मेरी तरह उसे भी मर्मार्तक कष्ट सहन करना पड़े। नहीं नहीं हेम, रुकावट ना दे बेटी, कल फिर से कहने नहीं आऊँगी। मैं तुझे आज यह सब बता रही हूँ कि तेरे पिता के पास जाते वक्त तुझे देखकर सुखी हो सकूँ। फिर उनकी आवाज़ बंद हो गई। हेम धीरे धीरे उनकी आंखें आंचल से पहुंचने लगी। बाहर जूतों की आवाज़ सुनकर हेम के सिर पर आंचल खींचते ही गुणी अंग्रेज डॉक्टर को साथ लेकर कक्ष के सामने आ गया। सुलोचना यह देखकर घबराकर बोली, गुनी अब फिर क्यों ले आया? उसे वहीं से फीस देकर बिना कुछ करे तो मेरे पास यहाँ बैठ। माँ, कम से कम उसे तुम्हारी नाड़ी तो। गुनी ने कहा, नहीं रे गुनी, अब मुझे और अधिक परेशान न कर, उसे जाने दे। डॉक्टर को कुछ समझ नहीं आया। वह कक्ष एक पर एक कुर्सी पर लेकर बैठकर थर्मामीटर निकालने लगा। सुलोचना व्यथित होकर बोली, देख उसकी अकल देख, वह आज मेरा ज्वर देखेगा। जा गुनी, नंदा को भेज दे, कोई अच्छा वैद्य बुला लाए, कब मेरा अंतिम वक्त आएगा बता जाए। कह दे, कह दे अपने साथ कोई दवाई ना लाए। सुलोचना गैस की रोशनी को सहन नहीं कर सकती थी, इसलिए कक्ष में मोमबत्ती जला करती थी। नौकरानी ने शाम होते ही आकर रोशनी जला दी। सुलोचना ने कहा, शायद आज की रात ही मेरी अंतिम रात है, तभी आज के भावों को पूरी तरह व्यक्त न कर सकूं, तब ईश्वर मुझे और दंड दे, परंतु वे किसी निर्दोष को और कष्ट न दे। मेरा पाप ईश्वर मेरे साथ खत्म कर दे। वे कुछ देर स्तब्ध रहकर अचानक लंबा श्वास खींचकर कर उठी। हेम ने चिंतित होकर उसके चेहरे पर झुककर पूछा, माँ क्या बात है?
सुलोचना ने धीरे धीरे कहा, कुछ नहीं बेटी है हेम, केवल अकेले तेरा ही नहीं, मैंने मेरे गुनी का जो चेहरा अपनी आंखों से देखा है उसे देखकर किसी पाषाण हृदय व्यक्ति को भी करुणा आ जाती, परंतु मुझे नहीं आई, जबकि उसने हम लोगों के लिए क्या नहीं किया। जाने दो, जाने दो, इन बातों की चर्चा अब नहीं करूंगी। कभी उसकी आज्ञा का उल्लंघन ना करना बेटी, कभी उसे कोई नुकसान न देना। इस बात को कभी मत भूलना बेटी की गुनी जैसे मनुष्य के हृदय की पीड़ा स्वयं ईश्वर के हृदय से जाकर टकराती है। उसका जो धर्म है वही धर्म तेरा भी है। यह मेरा आदेश नहीं है, यह उनका आदेश है, जिनके आदेश से तुम दोनों पहले दर्शन में सदैव के लिए एक बन गए थे। जी बेटी, शर्म की बात, शर्म की बात क्या है? अंतर्यामी ईश्वर हृदय में स्थित होकर जो निर्देश देते हैं उसकी अवहेलना ना करना। उनका निर्देश मेरे भीतर भी ध्वनित हुआ था, किंतु मैंने भावावेश में उसे नहीं माना, उसका अनादर किया, तभी उसका फल भोग रही हूँ। पर तुम लोगों के लिए यह मेरा आखिरी अनुरोध है बेटी, मेरी भूल, मेरे पाप को हमेशा के लिए स्वीकार करके मेरी दुष्कृति को कहीं चिरस्थायी ना बनाए रखना। तभी मानदा ने आकर कहा, माँ वैद्य जी आए हैं, ले आओ उन्हें। सुलोचना ने धीरे से कहा, हेम कुछ देर के लिए तू बाहर चली जा बेटी। माँ के देह अवसान के बाद हेम के व्यवहार में एक अनोखा बदलाव दिखाई देने लगा। समीप रहकर भी मानो वह रोजाना अपने को किसी दूर अंतराल की ओर ले जाने लगी। गुनेंद्र हमेशा से ही सहिष्णु और शांत प्रकृति का है। इस बदलाव को उसने देखा, परंतु कुछ बोला नहीं। अचानक धर्म में हेम को ना जाने किस अमृत रस का स्वाद मिला, वही जाने। उसके नाटक, उपन्यास, कविता आदि की किताबें उगरकर पृथक रख दी। महाभारत, रामायण, गीता, उपनिषद इत्यादि ग्रंथों के बंगला अनुवाद में उसने अपने को पूर्णतया लीन कर लिया। उसने माँ की शपथ का ख्याल करके सफेद वस्त्र नहीं पहने, ना कान के हीरे के टॉप्स, कंगन और हार भी खोले, परंतु वैधव्य के सब कठोर नियमों का निष्ठापूर्वक पालन करने लगी। सभी प्रकार के बाहुल्य का वर्जन करके वह एक समय स्वयं भोजन पकाकर खाती थी। घर के जरूरी कामों को पूरा करने में जो वक्त लगता था, इसके अतिरिक्त पूरा वक्त धर्म के अनुशीलन में बिताया करती। यदि वह कभी गुनी के पास आती तो थोड़ी देर बाद किसी कार्य के बहाने वापस चली जाती। वह उसके साथ से डरने लगी थी। इस आकस्मिक त्रस्त पलायन से वह इतना सुस्पष्ट हो उठता कि काफी देर तक गुनी स्तब्ध होकर बैठा रहता। जैसे जैसे समय बीतता गया, उसके आचार विचार छोटे बड़े कार्य तक सुदृढ़ आकार ग्रहण करने लगे। जिस प्रकार जेल के व्यवस्थापक वर्ग जेल में घेरे के बाद घेरे डालकर बड़े बड़े कैदियों के परिसर को छोटा बनाते हैं, हेम भी उसी तरह सतर्क रहकर अपने हृदयवासी किसी महान दुष्ट कृतकारी के चलने फिरने के पथ को संकीर्ण बना डालने की चेष्टा में लग गई।
अचानक एक दिन आकर बोली, गुनीदा मैं मंत्र ले लूं? उसके मुख की तरफ देखकर गुनी ने पूछा, क्या मंत्र? गुरु मंत्र? हाँ। डरो मत भाई, तुम्हें आत्मरक्षा के लिए रोजाना नए कवच धारण करने की जरूरत नहीं, गुनी ने हंसते हुए कहा। शायद हेम उसकी बात को समझ नहीं पाई। कुछ देर उसकी तरफ देखकर बोली, गुरु मंत्र की आवश्यकता नहीं है? गुनी, है, परंतु अभी तुम्हारी वह आयु नहीं हुई है। इसके अतिरिक्त तुम्हारे गुरु कौन है मैं नहीं जानता। हेम, मुझे उस गुरु की आवश्यकता नहीं है, मैं तो तुम्ही से दीक्षा लूंगी। हैरान होकर गुनी ने कहा, मुझसे दीक्षा लोगी? हेम, मैं दीक्षा के बारे में अनभिज्ञ हूँ और फिर तुम लोग हिंदू हो और मैं ब्राह्मण हूँ। हेम ने कहा, मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती। माँ ने कहा था कि तुम्हारा जो धर्म है वही मेरा भी। अच्छा गुनीदा, इस बात का क्या मतलब? हेम दोबारा बोली, परंतु सब धर्मों में तो समानता नहीं है। थोड़ी देर चुप रहने के बाद गुनी बोला, मैं दूसरों के साथ यह सब बातें नहीं करता। हेम ने कहा, परंतु मैं तो तुम्हारे लिए कोई अन्य नहीं हूँ। जवाब में गुनी ने कहा, नहीं, तुम मेरी परमात्मीय हो, परंतु मैं तुम्हारे साथ भी इस बारे में कोई बात करना पसंद नहीं करता। हेम ने हताश होकर गहरी श्वास खींचकर कहा, जब तुम बताओगे नहीं तो मुझे कैसे पता चलेगा? गुनी ने उसके मुख की ओर देखकर अनुतप्त होकर कहा, क्या तुम जानना चाहती हो? हेम बोली, गुनीदा, मैंने जिस दिन जबरन तुम्हारी झूठी थाली में भोजन किया था, तुमने उस दिन मुझे निषेध करके कहा था कि मैंने ठीक कार्य नहीं किया। जिसकी जो जाति है उसी को मानकर चलना चाहिए। आज बता रहे हो सभी धर्म एक है, कौन सी बात ठीक है? गुणी, मैंने उस दिन वह बात साधारण तरीके से ही कही थी, फिर भी दोनों ही बातें सही हैं। जाति और धर्म एक वस्तु नहीं है। एक है देशाचार, लोकाचार केवल सामयिक चीज है, दूसरा है वर्तमान और भविष्य। दोनों ही काल से संबंधित है, परंतु इसका मतलब यह नहीं कि धर्म को मानकर चलने से जाति को भी मान लिया जाए, ना ही जाति को मानने से धर्म को मान लिया जाता है। जाति को मानकर ना चलने से लोगों को तकलीफ सहन करनी पड़ती है और सभी झेल नहीं पाते। मैंने कभी तुम्हें उस दिन वह बात कही थी। हेम, दोनों ही वस्तुएं भिन्न हैं, परंतु एक दूसरे में घुल मिल गई। इसलिए देश भेद के साथ ही धर्म में भी विभिन्न भेद उत्पन्न हो गए। धर्म के मूल बात पुनर्जन्म की बात, मृत्यु का अंत नहीं। इसी बुनियाद पर तुम हिंदू खड़ी हो, मैं ब्राह्मण भी खड़ा हूँ। सब धर्म भगवान को नहीं मानते, परंतु मृत्यु के बाद ही जीव मुक्त नहीं हो जाता। इस बात को निग्रो देश से लेकर अन्य देश तक के सभी देशों के धर्म मानते हैं। मृत्यु के बाद की चिंता तभी तुम्हें भी होती है, मुझे भी। हो सकता है कि हम लोगों के चिंतन की विधियां भिन्न हो, पर चिंतन का विषय तो एक ही है। इसी बात का उपदेश कर गई है शायद माँ तुम्हें अपने जीवन की आखिरी पलों में।
थोड़ी देर चुप रहने के बाद हेम बोली, केवल चिंता से ही कार्य नहीं चलेगा, उसका कोई उपाय भी होना चाहिए। गुणी, अवश्य होना चाहिए। इसी उपाय की खोज को लेकर ही तो इतना मतभेद है, इतना हंगामा है। मुझे तुम्हारा उपाय नापसंद है, मेरा उपाय तुम्हें पसंद है। चूंकि यह अनुमान की चीज़ है, प्रमाण की नहीं, इसलिए तर्क का अंत नहीं, न झगड़ा ही खत्म होता। परंतु हेम, तुम्हारा तो खाना पकाने का समय हो गया है। हेम बिना कुछ बोले उठकर चली गई। गुनी आकाश की तरफ शून्य दृष्टि से देखता रहा। गुणीदा, गुनी हैरान हो गया, मुड़कर बोला, क्या बात है हेम? अच्छा, मैं जिस मार्ग पर चल रही हूँ क्या वह सही है? मैं यह कैसे बता सकता हूँ? इस बात को तो तुम्हें ही जानना चाहिए। यदि तुम्हें इसमें आनंद प्राप्त होता है, शांति मिलती है, तब निश्चित रूप से वह सही मार्ग है। परंतु मुझे तो कुछ नहीं मिलता। उसके दुखी कंठ स्वर ने गुनी को और भी रुला दिया। उसने बड़ी मुश्किल से अपने अश्रुओं को रोकते हुए कहा, तब क्यों करती हो यह सब? हेम, पता नहीं गुनीदा, ना जाने कौन मुझे खींचकर ले जाकर जबरदस्ती कराता है यह सब, मैं अपने को रोक नहीं पाती। गुणी क्या कहे, अचानक उसकी समझ में नहीं आया। कुछ देर तक सोचने के बाद बोला, हो सकता है नई व्यवस्था होने के कारण तुम्हें आनंद अनुभव ना हो रहा हो, आखिर में अवश्य मिलेगा। मिलेगा? हेम ने उत्सुक होकर पूछा। अवश्य अवश्य प्राप्त होगा। यदि तुम्हें धर्म में सुख शांति नहीं मिली तो फिर किस में मिलेगी? मैं आशीर्वाद देता हूँ कि भविष्य में तुम अवश्य सुखी रहोगी। एक दो दिन पश्चात चांदनी की रोशनी में गुणी खुली छत पर शीतल पाटी पर चुपचाप लेटा था। हेम आकर उसके पैताने बैठ गई और बोली, गुणीदा, तुम्हारे पांव को सहला दूं? सहला दो, कहकर गुणीदा आंखें बंद करके पड़ा रहा। ज्योत्सना रोशनी में उसने हेम के सुंदर चेहरे को देखने की कोशिश भी नहीं की। हेम बिना कुछ बोले उसके पांव को सहलाने लगी। अचानक बोली, क्या विधवा विवाह होना ठीक है? आंखें बंद करके गुनी ने कहा, क्या ख्याल है तुम्हारा? मैं बताने नहीं पूछने आई हूँ। क्या शायद मेरे पाँव को सहलाना इसी बात की भूमिका है? नहीं, हेम ने सहजता से कहा, ऐसी कोई बात नहीं। तुम्हारे पाँव के पास बैठते ही मेरा मन उन्हें सहलाने को करने लगता है। गुनी कुछ नहीं बोला, वह अपनी जीभ पर विश्वास न कर सका। हेम, बताओगे नहीं? गुनी तब भी कुछ नहीं बोला। हेम ने गुनी के पाँव के तले पर हल्की सी चुकौटी काट कर कहा, शीघ्र कहो। अरे बताऊंगा, पहले तुम मेरी बातों का उत्तर दो। पूछो, तुम अपने पति को प्रेम करती थी? नहीं, मेरे मन में यह बात कभी आई ही नहीं। वहां की एक पैसे की वस्तु भी अपने साथ लाई नहीं हूँ। उनके दिए हुए वस्त्र तक पहनकर नहीं आई। पेट में जो खाया था उसका चौगुना देकर आई हूँ। मेरा उनके साथ ऐसा ही संपर्क था। गुड़ी, परंतु अपने पतियों को सती स्त्रियां प्रेम करती हैं। विधवा होने पर भी उनके चेहरे को मन में बिठाकर दूसरा विवाह नहीं करती। वे मृत्यु के वक्त तुम्हारी माँ की भांति सोचती हैं कि वे अपने पति के पास जा रही हैं। हेम, तुम लोगों ने तो मेरा विवाह जबरदस्ती किया था, मैं भी तो सती नारी हूँ, तभी तो मृत्यु के पास तुम्हारे पास जा रही हूँ, यही सोचूंगी। अच्छा गुनीदा, क्या तुम्हारे पास मरने के बाद पहुंच सकूंगी?
उसकी बात में ना कोई लज्जा थी, ना कोई दुविधा, ना कोई असभ्यता या अस्पष्टता। जैसे किसी और की बात कोई और बता रहा था। उस हेम के साथ जैसे वर्तमान हेम का कुछ संबंध ही नहीं था। गुणी भौचक्का रह गया। हेम ने पूछा, कहो तुम्हारे पास पहुंच सकूंगी या नहीं? गुणी, नहीं। क्यों नहीं? गुणी, मैं नहीं जानता मेरा कर्म फल मुझे कहाँ ले जाएगा। तुम भी नहीं जानती कि तुम्हारा कर्म फल तुम्हें कहाँ ले जाएगा। नारी अपने कर्म से स्वर्ग जाती है और उसका पति हो सकता है कि जन्म जन्म नरक का दुख सहता हो। ऐसी परिस्थिति में चाहकर भी दोनों एक साथ नहीं हो सकते। थोड़ी देर तक मौन रहकर हेम ने धीरे से कहा, क्या तब सचमुच दोबारा मिलने का कोई मार्ग नहीं रहता? गुणी, नहीं, और उसकी आवश्यकता भी नहीं रहती हेम। इसलिए यही बेहतर होगा कि तुम उस परम मिलन के बारे में सोचो जिसके पास जाने पर फिर और किसी के पास जाने की इच्छा नहीं होती। इसका तात्पर्य है कि सभी प्रकार के मिलन की इच्छा स्वयं सार्थक और परिपूर्ण हो जाएगी। तुम उसी मिलन की कामना करो। मैं दिल से आशीर्वाद देता हूँ कि हमारे दिए हुए सब दुख तुम्हारे लिए सार्थक सिद्ध हों। हेम ने चंद्रमा की रोशनी में देखा कि गुणी की आंखों में अश्रु गिर रहे हैं। उसने गुणी के पांव पर माथा टेककर प्रणाम किया और फिर धीरे से उठकर चली गई। हेम रोज सुबह नहा धोकर गुणी को प्रणाम करने आती थी। अगले दिन उसके आते ही गुणी ने अपनी सभी हिचकिचाहट दबाकर उससे पूछा, हेम, तुमने कल विधवा स्नान की बात क्यों पूछी थी? हेम, इस विषय में समाचार पत्र में पढ़ा था इसलिए। क्या तुम उसे उचित समझती हो? हेम ने सारांश में कहा, छी, यह भी कोई विवाह है? गुणी, क्यों नहीं? पृथ्वी की सभी जातियों में हिंदुओं के अलावा विधवा विवाह प्रचलित है। होने दो, कहकर हेम कक्ष से बाहर जा ही रही थी कि गुनी ने उसे बुलाकर कहा, हेम, एक और बात पूछनी है। क्या बात है? हेम ने पीछे मुड़कर कहा, तुम्हारी आयु कितनी है? 16 वर्ष। इतनी छोटी उम्र में आजीवन सन्यासी बनी रहोगी? दुखी स्वर में हेम ने कहा, और क्या कर सकती हूँ, जैसा मेरा नसीब, जैसी तुम लोगों की बुद्धि। थोड़ी देर तक उसके मुख की ओर देखकर गुनी बोला, क्या इसके अतिरिक्त कोई अन्य उपाय नहीं है? गुणीदा, कोई नहीं। यह कहकर हेम वहां से चल दी। एक दिन जब गुनी कचहरी जाने के लिए तैयार हुआ था, तब हेम ने आकर अलमारी से चेकबुक निकालकर गुणी के हाथ में देते हुए कहा, वापस आते समय बैंक से 500 रुपये ले आना। अच्छा कहकर गुनी ने जेब में चेकबुक रख ली। हेम ने उसे रोकते हुए कहा, ठहरो ठहरो, घर के खर्च के लिए रुपए भी कम हो गए हैं, 200 रुपये और ले आना। हैरान होकर गुनी ने पूछा, फिर यह 500 रुपये किस लिए हैं? ये रुपये मैं कल काशी जाऊंगी ना। गुनी कुर्सी पर बैठकर बोला, कल काशी जाओगी? तुमने इसके लिए किसी की राय लेने की जरूरत नहीं समझी? हेम, तुम्हारी अनुमति लेकर ही जाऊंगी। गुनी, जब तुमने ठान लिया है कि कल तुम काशी जाओगी तो फिर अनुमति कब लोगी? बताओ, कौन तुम्हारे साथ जाएगा? मानदा जाएगी। अच्छा जाना।
कहकर गुनी अदालत चला गया। हेम ने शाम के बाद रुपए अलमारी में रखकर गुनी से कहा, कल काशी जाना नहीं हो पाएगा। क्यों? आज रसोइया के घर में दोपहर को तार आया कि उसकी माँ अस्वस्थ है। मैंने उसे 3 माह की तनख्वाह देकर छुट्टी दे दी, वह चला गया। और भोजन कौन बनाएगा? जब तक कोई रसोइया नहीं मिल जाता तब तक मैं ही पकाऊंगी। गुणीदा, तुम विवाह कर लो। क्यों? क्यों विवाह नहीं करोगे तो तुम्हारी घर गृहस्थी कौन चलाएगा? तुम्हारी सेवा कौन करेगा? तुम। हेम ने हंसते हुए कहा, मैं क्या सदैव इस गृहस्थी का बोझा सिर पर लादे रहूंगी? मुझे कोई कार्य नहीं? शायद मेरा ध्यान रखना तुम्हारे लिए कोई काम नहीं है क्या? हेम ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरी तुमसे बहस करने की हिम्मत नहीं है। नहीं, यह नहीं होगा। तुम लोगों में बड़ी उम्र की लड़कियां भी तो मिलती हैं। किसी अच्छी लड़की से विवाह कर लो, मैं उसी के हाथ में गृहस्थी सौंप कर काशीवास चली जाऊंगी।
अच्छा सही है, तुम भी अपना विवाह कर लो, मैं भी कर लूं, गुनी ने कहा। हेम हंस रही थी, परंतु अचानक उसकी हंसी गायब हो गई। छी गुनीदा, यह क्या मजाक है? इस बात को दोबारा कभी नहीं करना। गुनी कुछ नहीं बोला, एक टक उसके चेहरे को देखता रहा। हेम उठकर चली गई। हेम काशी में 2 माह रहने पर कुछ गुनी के अस्वस्थ होने की सूचना पाकर घर वापस आ गई। उसके ना आने पर गुनी का रोग बढ़ सकता था। हेम ने उसकी सेवा की और थोड़े ही दिनों में वह ठीक हो गया। बाहर तेज बारिश हो रही थी। गुनी पलंग पर बैठा खिड़की से देखता हुआ हेम के विषय में सोच रहा था कि पहले हेम रोजाना उसे प्रणाम करने आती थी, परंतु कई दिनों से ऐसा नहीं हुआ। उसने मानदा को हेम को बुलाने के लिए कहा। मानदा, दीदी ठकुराइन जप कर रही है। 2 घंटे बाद कक्ष में जाकर हेम ने पूछा, तुमने मुझे बुलाया था? गुनी, हाँ बैठो। हेम, परंतु मेरी पूजा अभी पूर्ण नहीं हुई है। 2 घंटे के बाद भी पूजा समाप्त नहीं हुई? 2 घंटे में कैसे हो सकती है? गुरु का कथन है कि कम से कम 2000 जप करने चाहिए। गुरु? कौन है गुरु? हेम, मैंने इस बार काशी में मंत्र ग्रहण किया। मेरे गुरु काशी वासी सन्यासी हैं। ओह, उन्हें देखने के पश्चात घर वापस आने का मन ही नहीं करता। ना जाने कब उनके चरणों के दर्शन संभव हो गए। सोच रही हूँ कल परसों वापस जाऊं। गुनी थोड़ी देर मौन रहने के बाद बोला, कल परसों कैसे वापस आओगी? हेम, मैं अभी पूरी तरह स्वस्थ नहीं हुआ हूँ, मेरी सेवा कौन करेगा? हेम ने उदास स्वर में कहा, वह कोई खास बात नहीं, 2-3 दिन में ही तुम स्वस्थ हो जाओगे। तुम्हें 3 दिन तो गुजारने ही होंगे। गुनी ने कहा। अच्छा, नहीं रहूंगी तो? हेम जाने लगी। गुनी उसे रोकते हुए कहा, सुनो, कल परसों ही चली जाना, परंतु फिर वापस कब आओगी? शीघ्र वापस नहीं आऊंगी, मुझे हर माह रुपए भेजना, मेरा इसी से काम चल जाएगा, इससे कम नहीं चलेगा। गुनी, हेम रुपयों की बात नहीं कर रहा हूँ, तुम्हें 100 रुपये की अपेक्षा 200 की आवश्यकता होगी तो भी भेज दूंगा, परंतु क्या सचमुच तुम वापस नहीं आओगी? वापस आकर क्या करूंगी? मेरे देहावसान की सूचना मिलकर भी तुम वापस नहीं आओगी? गुनीदा, यह क्या बोल रहे हो?
गुनी, कब क्या हो जाए कुछ नहीं कहा जा सकता, तभी वक्त रहते सब कुछ बता देना है। मेरी वसीयत में तुम्हें रुपए देने की व्यवस्था रहेगी और तुम्हारे लिए एक घर रहेगा। मेरी विनती है, यदि कभी यहाँ वापस आओ तो इस घर के इसी कक्ष में तुम सोना। हेम कुछ बोलने जा रही थी, परंतु उस बात को बदलते हुए उसने कहा, गुणीता मैं बोल रही हूँ, तुम्हें कोई खतरा नहीं पहुंचेगा। अभी कमजोर होने के कारण ये सब बातें तुम्हारे मस्तिष्क में आ रही हैं। हो सकता है यही बात हो, कहकर गुनी बाहर बरसात को देखने लगा। हेम मुख पर अजीब से भाव लेकर चली गई। शाम का कुछ समय बिताने के पश्चात दरवाजे के बाहर से ही कक्ष से अंधेरा देखकर हेम ने क्रोधित स्वर में कहा, नंदा, बाबू के कक्ष में प्रकाश क्यों नहीं किया? गुनी ने अंदर से कहा, मैंने इनकार किया था। दौड़ते हुए नंदा के आने पर हेम ने उसे लैंप जलाकर लाने को कहा। अंधेरे में वह कमरे के अंदर जाकर ढूंढती हुई गुणी के पांव के पास बिस्तर पर बैठ गई। कमरे में नंदा के लैंप देने के बाद हेम ने गुनी के पांव पर हाथ रखे। उसके हाथ रखते ही उसने पांव हटा लिए। हेम ने दुखी होकर कहा, क्या तुम मुझे अपने पांव भी नहीं छूने दोगे? गुनी, क्या आवश्यकता है, शायद तुम्हारे गुरु का इसमें निषेध हो। वह बिना कुछ बोले चुपचाप बैठ रही। थोड़ी देर बाद बोली, गुणीदा, क्या तुम मुझसे नाराज हो? हेम, क्या मैं तुमसे कभी नाराज हो सकता हूँ? उसी क्षण हेम बोली, कभी नहीं, परंतु आज क्यों से ये सब बातें बोल रहे हो? क्या बातें? वसीयत की बात और ना जाने कौन कौन सी। मैं कह रही हूँ ना, तुम स्वस्थ हो जाओगे गुणीदा, तुम्हें कोई भय नहीं। गुणी हंसते हुए बोला, तुम्हें क्या लगता है कि स्वस्थ ना होने से मुझे भय लगता है? हेम ने बिलखते हुए कहा, तुम्हारे पांव पड़ती हूँ, यह सब बातें ना बोलो। यदि तुम स्वस्थ नहीं हो गए तो मैं कैसे जीऊंगी? मैं तुम्हारे जाने से कैसे जीऊंगा? तभी तो यदि मैं तुम्हें रोके रखूं, यहीं यदि जाने ना दूं। थोड़ी देर चुप रहने के बाद हेम बोली, तो मुझे रोककर क्या लाभ होगा? लाभ? गुनी कुछ नहीं बोल सका, मौन रहा। अचानक हेम ने कहा, गुनीदा क्यों चुप हो गई, क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं। कुछ भी तो नहीं, तुम्हें कहने लायक मेरी बातें नहीं है, तुम उसे समझ नहीं पाओगी। पर किसी रोज यदि तुम्हारी बुद्धि में बदलाव हो और तब तक मैं जीवित रहा, आना तुम। हेम थोड़ा पीछे हटकर बैठती हुई बोली, मैं सब जान गई हूँ। हाय रे किस्मत, जो रक्षक है वही भक्षक भी। आखिर तुम ही मुझे पदभ्रष्ट करना चाहते हो? छी हेम, सोच समझ कर बोला करो, या क्या बोल रही हो? हेम ने तुरंत खड़ी होकर कहा, मैं सोच समझ कर बोल रही हूँ, तुम घुमा फिरा कर जो बात बोल रहे हो मैं उसे ही तुम्हारे मुख के सामने स्पष्ट बोल रही हूँ। तुम मुझे समाप्त करना चाहते हो गुनीदा। विधवा का कैसा विवाह? मैं इतनी छोटी भी नहीं हूँ कि धर्म के बहाने अधर्म के मार्ग पर चली जाऊंगी। मुझे न तुम्हारे रुपयों की आवश्यकता है न आश्रय की। मुझे तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए। अपने ससुराल वापस जाकर आंगन झाड़कर खाऊंगी, परंतु अब यहाँ की अमीरी से कोई वास्ता नहीं रखूंगी। मुझे ईश्वर कभी ऐसी कुमति ना दे। जब समय था तब तुम्हारी अकल कहाँ चली गई थी? तब इसी प्रकार क्यों नहीं बोल पाए?
गुनी बैठकर बोला, हेम गलती हो गई, मुझे क्षमा कर दो। मैं रुग्ण हूँ, इस बात को याद रखो, भूल नहीं रही हूँ। तुम्हें आज नहीं तो कल माफ़ कर दूंगी, परंतु अब तुमसे कोई नाता नहीं रखूंगी। मैं कल फिर वहीं वापस जाऊंगी जहाँ से घमंड के कारण वापस आई थी। जिस प्रकार भी होगा वहीं रहूंगी, समझूंगी वहीं मेरी काशी है और बैकुंठ है। गुनीदा मुझे क्षमा कर दो, मैं जाती हूँ। हेम लौट गई। गुनी वहीं बैठा रहा। दुर्गा पूजा का त्योहार दोबारा आ गया। हेम भोर होते ही खिड़की के समीप चुपचाप खड़ी थी कि अचानक उसकी आंखों से अश्रु बह निकले। उसे काफी समय से गुनेंद्र की खोज खबर नहीं मिली थी। हेम ने मन में सोचा, मेरे गुनीदा न जाने कहाँ होंगे। आते समय गुनीदा ने रोते हुए कहा था, हेम एक दो दिन रुक जाओ, रूठ कर मत जाओ। उस दिन रुग्ण गुनी ने मार्ग तक आकर कहा, हेम तुम्हारा मन स्वाभाविक स्थिति में नहीं है, जो भी कारण हो विकृत हो उठा। तभी मेरी विनती है कि वापस आकर एक ही दिन के लिए रुक जाओ। हेम ने उनकी विनती को नहीं माना और गाड़ी में जाकर बैठ गई। गुनी ने दोबारा गाड़ी की खिड़की के पास जाकर कहा, हेम हो सकता है आज का तुम्हारा यह कार्य सदैव तुम्हें सालता रहे, अपने लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए बोल रहा हूँ, आज तुम गाड़ी से उतर जाओ। हेम ने बिना उत्तर दिए कोचवान को गाड़ी चलाने को कहा। हेम वापस आकर पलंग पर लेट गई और रोते रोते गहरी नींद में सो गई। उसके दुख का एक कारण यह भी था कि तीर्थ जाने के लिए नौकरानी को स्टेट के सरकार से 50 रुपए मंगवाए थे। सरकार ने नौकरानी को बिना रुपए दिए वापस भेज दिया और कहा, बिना छोटे बाबू के हुक्म को वह रुपए नहीं दे सकता। हेम देवर से नहीं बोलती थी। उसने ओट में खड़े होकर कहा, मेरे मंगवाने पर क्या सरकार 50 रुपए नहीं दे सकते? देवर ने कहा, नहीं, आप केवल वस्त्र और भोजन पाने की अधिकारिणी है, रुपए नहीं पा सकती। ठाकुर साहब, क्या पा सकती हूँ और क्या नहीं मैं यह नहीं जानती। तुमसे पैसों के लिए झगड़ा करने, मामला मुकदमा करने का मेरा कोई इरादा नहीं है, परंतु मुझे तुम इतनी अबला मत समझो। रुपए देना चाहते हो तो दो, नहीं तो कह देती हूँ कि यदि रुपयों में ताकत है तो दुश्मनी में उससे कहीं अधिक ताकत है। मैं तुम्हारे मकान को तहस नहस कर सकती हूँ। थोड़ी देर बाद ही रुपए आ गए। क्रोधावेश में उन्होंने उन्हें आंगन में फेंक कर अपने कक्ष का किवाड़ बंद करके पलंग पर लेट गई। पूरा दिन ना तो कुछ खाया और ना उठी। मनी मन ना जाने किसे स्मरण करके विलाप करती रही। अगले दिन हेम 7 बजे उठकर स्नान करके पूजा के लिए बैठी रही थी कि नौकरानी ने आकर कहा, बहुमा तुम्हारे भाई के घर से 4-5 लोग पूजा का नेग लेकर आए हैं। कहते कहते मानदा ने आकर प्रणाम किया। हेम दौड़कर मानदा के गले लगकर विलाप करने लगी। मानदा ने अपने कक्ष में लाकर बोली, कुनी का पत्र कहाँ है दो? उन्होंने कोई पत्र नहीं दिया दीदी। हेम को विश्वास नहीं हुआ, बोली, पत्र नहीं दिया? नहीं दीदी।
वे तो ठीक से उठ बैठ भी नहीं सकते, तो पत्र कहाँ से लिखेंगे? हेम का मुख मानदा की बात सुनकर फीका पड़ गया और बोली, उठ बैठ नहीं सकते? उन्हें क्या हुआ है? तुम्हें कुछ नहीं पता? नहीं। क्या कहूँ, कहकर वह जोर जोर से रोने लगी। विलाप बाद में करना, अब जो बात है उसे कहे। दीदी, बताने को अब कुछ बचा ही नहीं। तुम्हारे आने के बाद उन्हें दोबारा ज्वर हो गया, ठीक होने के बाद फिर से ज्वर हो जाता है। सिलसिला चल रहा है, वापस जाकर उन्हें देख सकूंगी या नहीं इसका कोई भरोसा नहीं। हेम ने कहा, इसके पश्चात सूचना पाकर ना जाने बर्दवान से मौसा मौसी मौसेरा भाई उसकी बहन बहनोई आ गए। अब कोई शेष नहीं है, घर में जगह भी नहीं बची है। इसके बाद मैं सभी को धत्ता करूंगी। मौज मस्ती से खा पी रहे हैं, बाबू रुग्ण है, ना डॉक्टर ना वैद्य और ना दवा दारू। सुना है जलवायु परिवर्तन से लाभ हो सकता है, पर कौन ले जाएगा? हेम, क्या कह रहे हैं तुम? नंदा क्यों नहीं ले गया? मानदा ने सिर पीटते कहा, नंदा को मौसा के लड़के ने मारकर घर से बाहर भगा दिया। शराब पीकर घर में हंगामा करते और बाबू भी डर जाते हैं। कुछ क्षण चुप रहने के बाद हेम ने कहा, मुझे एक बात सही सही बता तो, गुनीदा अब जीवित बचेंगे कि नहीं? मानदा, बचेंगे क्यों नहीं, सही देखभाल और दवा दारू करने पर ठीक हो जाएंगे, परंतु बिना चिकित्सा के तो अधिक दिन तक जीवित नहीं बचेंगे। थोड़ी देर बाद हेम ने कहा, मानदा, तुम लोगों के पास वापस जाने के पैसे हैं? है दीदी। तुम्हें मालूम है ना कि बाबू 1 रुपये की आवश्यकता होने पर 10 रुपये देते हैं। हमारे पास जाने का किराया है। उसने आंचल में बंधे नोट दिखाए। कब जाएगी? कल? हाँ दीदी, कल ही जाना होगा। मैं घर में पुरानी हूँ, इसलिए अभी तक टिकी हुई हूँ। अभय तो एक दिन मुझे मारने आया था। वह बाबू से कहता है कि वह मर क्यों नहीं जाते। मानदा की बात सुनकर हेम आग बबूला होकर बोली, मैं पहले वहां पहुंच जाऊं। तुम जानती हो स्टीमर कब आएगा? हाँ, लगभग 1 घंटे बाद। मैं इसी गाड़ी से जाऊंगी, तू ले चल। अपरिचित हेम को सीढ़ी चढ़ते हुए देखकर मौसी ने कहा, तुम कौन हो? मैं विदेशी नहीं हूँ, कहकर हेम ऊपर चली गई। हेम ने गुनी के कक्ष में जाकर देखा, वह दीवार की तरफ मुख करके सो रहा था। उसके सिरहाने चाबियों का गुच्छा पड़ा था, जिसे हेम ने अपने आंचल में बांध लिया। इसके पश्चात सेफ खोलकर चेकबुक को देखने लगी। तभी मौसी कक्ष में आई और हैरान हो गई। चिल्लाते हुए बोली, कौन हो तुम? तुमने तिजोरी क्यों खोली? हेम ने कहा, चिल्ला क्यों रही हो, वे उठ जाएंगे। गुनी गहन निंद्रा में नहीं था, उसने करवट बदली। हेम ने कहा, मैंने तिजोरी नहीं खोली। मैं तिजोरी नहीं खोलूंगी तो कौन खोलेगा, तुम? गुनी ने धीरे से कहा, हेम तुम कब आई? अभी आ रही हूँ। इन्हें बता दो कि तुम्हारा सेफ खोलने पर किसी बाहरी व्यक्ति के कक्ष में घुसकर चिल्लाने की आवश्यकता नहीं। ये सभी मेरा है और यह बात भली भांति समझकर इन्हें यहाँ से जाने को कह दो। गुनी हंसते हुए बोला, शायद इसी संपर्क के कारण तुम इतने दिनों पश्चात सेफ खोलने आई थी। हेम चेकबुक के पेज गिनते गिनते बोली, हाँ। मौसी ने पूछा, गुनी यह कौन है? मेरी बहन है। तुमने तो कभी नहीं बताया, ये कैसी बहन है? मौसी ने कहा। गुनी, मौसी लड़कर गई थी, सब कुछ इसी का ही तो है। मौसी को उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ, वह चुपचाप वहां से चली गई।
गुनी ने कहा, अंतिम समय में अचानक यह ख्याल कैसे आया? हेम का चेहरा देखकर हैरान होते हुए गुनी ने कहा, हेम। हेम ने कुछ उत्तर नहीं दिया। तभी गुनी ने व्याकुल होकर कहा, हेम मेरी बात तो सुनो। अचानक हेम उसके पैरों पर गिरकर विलाप करते हुए कहने लगी, मुझे सभी बिना किसी अपराध के दंड देते हो, तुम भी दोगे? मैंने इसके बारे में सोचा नहीं था। इसके पश्चात हेम के सिर पर हाथ रखकर गुनी बोला, हेम मैं तुम्हें क्या दंड दूं? मुझे तुमने प्रेम किया था, इसलिए मैंने अपने को भी दंड नहीं दिया। यह दंड नहीं है बहन, मुझे 4 साल की असहनीय तकलीफ के पश्चात मृत्यु से पहले जो शांति मिली है, मैं आखिरी वक्त में उस दुर्लभ चीज को ही तुम्हें दे जाऊंगा। चलो हम काशी चलते हैं। हेम ने मुंह छिपाकर बिलखते हुए कहा, चलो, परंतु क्या यही तुम्हारी आज्ञा है? क्या इसे मैं सह पाऊंगी? गुनी बोला, हाँ सह लोगी। तब यह जान जाओगी कि विश्व में प्यार को महामहिमान्वित करने के लिए विच्छेद ने केवल तुम जैसी अतुल ऐश्वर्यशालिनी के दरवाजे पर आकर ही हाथ फैलाए हैं। अवज्ञावश वह किसी अल्प प्राण शूद्र प्यार की कुटीर पर नहीं गया। तभी सह पाओगी जब जानोगी कि अतृप्त वासना पर ही महान प्यार पनपता है। इसी से वह अमर बनकर युग युग में कितने काव्य रस और अमूल्य आंसू संचित करके रख जाता है। जब बिना किसी शंका की यह उपलब्धि होगी कि राधा का शत वर्ष व्यापी विरह क्यों वैष्णवी का प्राण है, क्यों वह प्रेम मिलन के भाव में सुसंपूर्ण है, व्यथा से ही मधुर बन गया। हेम, सहन कर सकोगी? चलो उठकर बैठ जाओ, आज ही हम लोग काशी जाएंगे। मैं जितने दिन और जीवित हूँ उतने दिनों को मेरी आखिरी सेवा तुम्हारी है। ईश्वर के आशीर्वाद से यही सेवा अक्षय बनकर तुम्हें आजीवन सही मार्ग और शांति में रखेगी।